Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, विंटर की तैयारियाँ मैंने शुरू कर दी है। गमलों को पेंट करना मैंने स्टार्ट कर दिया है। खाली गमले पेंट करने में दिक्कत नहीं होती है, लेकिन जिसमें प्लांट लगे होते हैं उनमें काफ़ी दिक्कत होती है पेंट करने में। तो मेरे पास आप लोगों ने देखा है बहुत सारे पॉट है और सबको मुझे पेंट करना है। और विंटर सीजन एक ऐसा सीजन है जिसमें हमारा गार्डन बहुत ही खूबसूरत दिखता है और खूबसूरत हम खुद ही बनाते हैं अपने गार्डन को। तो धीरे धीरे मैं भी अपने गमलों को पेंट कर रही हूँ। दो ऑयल कंटेनर है देखिए, और इसे मैंने प्राइमर लगाया है। प्राइमर लगाने के बाद ही आप पेंट कीजिए। और कल रात में बारिश भी हो गई है, तो इसे पेंट किए मुझे दो दिन हो गए, सूख गए थे। और कल फ्रेंड्स बारिश भी हो गई, अचानक से बारिश हो जा रही है हमारे यहाँ, बारिश थम नहीं रही है। इस वजह से ज़्यादा वर्क भी गार्डन में नहीं हो पा रहा है, कुछ भी वर्क ठीक से कर नहीं पा रहे हैं। एक दो दिन में बारिश हो जाती है अचानक से। तो आज दुर्गा नवमी है और इस पावन पर्व की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। तो इसी कड़ी पर मैं आज बहुत ही खूबसूरत जो देवी जी को पसंद है गुड़हल का, ये रेड कलर का फ्लावर देखिए, और ये उतना अच्छा नहीं दिखता है। और इसी टॉपिक पर मैं आज दुर्गा नवमी के अवसर पर बात करूंगी। कैमरे में फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा नहीं दिखता है, लेकिन रियल में इसके जो पंखुड़ियाँ हैं, इनकी जो साइन है वो बिल्कुल एक वेलवेट की तरह है, लेकिन कैमरे में पता नहीं क्यों उतना अच्छा नहीं आता है। और देखिए इसमें कलियाँ भी है। इसे मैंने हार्ड प्रूनिंग कर दिया था, उसके बाद देखिए इसमें फ्लावर स्टार्ट हो रहे हैं। और ये आठ इंच के प्लास्टिक पॉट में लगा हुआ है। तो मैं इसकी किस तरह से अभी देखभाल कर रही हूँ और इसमें किस तरह से फ्लावर्स ले रही हूँ, इसी टॉपिक पर आज बात करूँगी। और देवी जी को ये फ्लावर बहुत पसंद भी है, तो मैंने सोचा दुर्गा नवमी है तो इसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाती हूँ। तो देखिए कितना प्यारा लगता है और हर कोई चाहता है कि ये प्लांट ज़रूर आपके घर में हो। तो इसे मैंने कैसे इसके लिए मिट्टी तैयार की है, तो फ्रेंड जनरली मैं जैसे अपने गार्डन में मिट्टी तैयार करती हूँ, एक भाग मिट्टी, एक भाग राइस हस्क और एक भाग वर्मी कंपोस्ट, एक मुट्ठी नीम खली, एक चम्मच फंगीसाइड पाउडर, एक चम्मच एप्सम सॉल्ट और डीएपी के दाने यदि आप यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मैं तो नहीं करती हूँ मिट्टी जब बनाती हूँ तब। इस तरह से मैंने इसकी मिट्टी तैयार की थी और उसके बाद मैंने प्लांट लगाया था। नर्सरी से प्लांट मैंने इसे पिछले साल ही परचेज़ किया था और लगभग मुझे एट्टी रुपीज़ का मिला था ये। इस तरह से इसकी मैंने मिट्टी तैयार की थी और ये प्लास्टिक पॉट में लगाया है। और बहुत अच्छे से प्लास्टिक पॉट में भी मेरे गार्डन के तो आप लोगों ने देखा है, लगभग 99% जो मेरे प्लांट है वो प्लास्टिक पॉट में ही लगे हैं और बहुत अच्छे से सर्वाइव करते हैं। बस आप ड्रेनेज होल बहुत अच्छे से बनाइए। और फ्रेंड उसके बाद जब ये प्लांट अच्छे से बड़ा हो गया तो उसकी मैंने फरवरी में प्रूनिंग कर दी थी और प्रूनिंग के बाद का ये रिजल्ट है।
इसकी पत्तियाँ कर्ल होने की समस्या बहुत आती है। ये वाला जो मेरा प्लांट है फ्रेंड्स, इसमें पता नहीं क्यों इसकी पत्तियाँ कर्ल बहुत जल्दी होती है। तो इसमें आपको पंद्रह दिनों में फंगीसाइड का स्प्रे करना ही पड़ता है। मैं भी करती हूँ। और देखिए अभी भी इसकी पत्तियाँ कुछ कर्ल दिखाई दे रही होंगी। तो जब भी पत्तियाँ कर्ल हों किसी भी प्लांट की तो उसमें फंगीसाइड का स्प्रे कीजिए। इसमें पत्तियाँ येलो होने की समस्या भी आती है। यदि आपकी प्लांट की पत्तियाँ येलो दिखाई दे रही हैं तो आप एप्सम सॉल्ट का स्प्रे कीजिए और गमले में एक चम्मच डालकर गुड़ाई कर दीजिए। और इसे बिल्कुल फुल सनलाइट में रखना है। मेरे गार्डन में देखिए मैंने इसे बिल्कुल फुल सनलाइट में रखा है। सिर्फ गर्मी के दिनों में ही फ्रेंड्स इसे मैं ऐसे जगह पर रखती हूँ जहाँ पर इन्हें तीन चार घंटे की ही धूप मिले, क्योंकि इनके जो फ्लावर्स है वो बहुत जल्दी जर जल जाते हैं और इनकी पत्तियाँ भी जल जाती है। ये जो मेरा गुड़हल का प्लांट है थोड़ा अलग टाइप का है और अभी बहुत अच्छे से चल रहा है। अभी मैंने इसको बिल्कुल फुल सनलाइट में रखा है, दिन भर का धूप मिलता है सुबह से शाम तक, तो भी कोई दिक्कत नहीं होती है, सिर्फ गर्मियों में दिक्कत होती है। तो आप इस तरह से इसे फुल सनलाइट में रख सकते हैं समर सीजन को छोड़कर। और इसको फर्टिलाइज़र मैं क्या-क्या देती हूँ इस टॉपिक पर भी बात कर लेते हैं। तो सबसे बेस्ट फर्टिलाइज़र तो मुझे लगता है फ्रेंड्स वर्मी कंपोस्ट, जिसे मैं हमेशा इस्तेमाल करती हूँ। वर्मी कंपोस्ट हो या गोबर की खाद हो या किचन वेस्ट कंपोस्ट हो, आप गमले का साइज़ देखकर एक मुट्ठी दो मुट्ठी डालकर गुड़ाई कर दीजिए और इसे कम से कम 20 दिन का अंतर रखिए। 20 दिन के बाद अगर वर्मी कंपोस्ट आपने दिया है तो 20 दिन के बाद आपको और फर्टिलाइज़र आप दे सकते हैं। तो सीवीड ग्रेनुअल आता है, ग्रेनुअल फार्म में भी आप एक चम्मच डालकर गुड़ाई कर सकते हैं, या सीवीड का लिक्विड भी आता है उसे आप स्प्रे भी कर सकते हैं, जिससे कि बहुत अच्छी Flowering होगी और आपका प्लांट बहुत अच्छे से Flowering करेगा। और घर पर यदि आप फ्री में फर्टिलाइज़र तैयार करना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो केले आपके घर में ज़रूर आते होंगे। तो केले के छिलकों को आप 24 घंटे के लिए आप पानी में डुबा कर रख दीजिए और उसके बाद उस पानी में डबल पानी मिक्स करके स्प्रे कीजिए और गमले में डालिए, जिससे कि बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। बनाना पील्स का लिक्विड फर्टिलाइज़र गुड़हल के प्लांट के लिए बहुत बेस्ट है और इससे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में Flowering भी होती है और बहुत अच्छा रिजल्ट भी मिलता है। तो सीवीड ग्रेनुअल दे सकते हैं, बनाना पील्स का लिक्विड या फिर पाउडर फॉर्म में भी फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। वेजिटेबल जो आपके घर पे निकलते हैं छिलके, उनको भी आप भिगाकर और डुबाकर उनको भी आप दे सकते हैं। और अभी विंटर सीजन आ रहे हैं फ्रेंड्स, तो जिस तरह से मैं सभी प्लांट को, विंटर के प्लांट को सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ, तो मैं क्या करती हूँ फ्रेंड्स, सरसों खली में मैं नीम खली भी डुबाती हूँ। जैसे सरसों खली दो मुट्ठी लिया है तो एक मुट्ठी नीम खली डालकर मैं उसे तीन दिनों तक भिगा देती हूँ, उसके बाद उस फर्टिलाइज़र को देती हूँ। तो इस तरह से मैंने इस प्लांट को लगाया है और इस तरह से मैं फर्टिलाइज़र देती हूँ। तो आप भी ज़रूर इस प्लांट को आप ज़रूर लाइए अपने गार्डन में। और मैं तो कहूँगी फ्रेंड्स कि इस समय ज़रूर आप अब विंटर में अपने गार्डन में बहुत प्यारे प्यारे गुड़हल के प्लांट अभी नर्सरी में आए हैं तो ऐड कीजिएगा। तो दुर्गा नवमी के अवसर पर मेरा ये वीडियो है। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।